हेलो दोस्तों, आप सब को नीतु सैनी का सलाम, नमस्कार दोस्तों, आकर्शन, आकर्शन किसी से भी हो सकता है है ना, आकर्शन में और प्यार में बहुत फर्ख होता है दोस्तों कई लोग इस कश्मकश में रहते हैं कि जो उन्हें हुआ है वो आकर्शन है या कि फिर महबत या प्यार उसका एक आसान सा तरीका है उसे पहचानने का दोस्तों जो आकर्शन होता है ना वो किसी से भी हो सकता है और उसके किसी एक क्यारेक्टरिस्टिक से भी हो सकता है यानि कि अगर कोई आप से अच्छी तरह से बात करता हो तो आपको उसकी ये बात अच्छी लग सकती है कि वो कितने अच्छे से बात करता है या करती है या फिर कोई बहुत अच्छा दिखता हो या दिखती हो तो भी आकर्शन उसके प्रती हो सकता है कई बार लोग जिस तरहें से खयाल रखते हैं आपका या अच्छी बाते करते हैं अच्छे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं या आपकी तारीफ करते हैं उनके प्रती भी आप आकरशित हो सकते हैं तो ये आकरशन होता है दोस्तों और ये किसी भी खुबसूरत चीज से हम आकरशित होते हैं प्रकृति की तरफ ही दोस्तों इतनी खुबसूरती है प्रकृति में इतने सुंदर फूल जो हम देखते हैं सूरज का उगना चांद का दिखना चांदनी का प्हलना मुस्कुराना तारों का टिम्टिमाना ये सब दोस्तों बहुत ही खुबसूरती जो फैली होई है प्रकृती में हम इसके प्रती भी आकरशित होते हैं या फिर कोई बहुत प्यारा सा बच्चा हो उसकी प्यारी सी मासुम सी मुस्कान उसके प्रती भी हम आकरशित होते हैं तो यह आकरशन है दोस्तों अब यही आकरशन अगर आपके opposite gender के साथ होता है यानि लड़के का लड़की की तरफ या लड़की का लड़के की तरफ तो लोग इस कश्मकश में कई बार पड़ जाते हैं कि ये महद एक आकरशन है एक थोड़ी देर के लिए हम उसके तरफ आकर आकर्शन और प्यार में जिसको हम बोलते हैं लव इट फास साइट ये सबसे पहले जो होता है नजरों को जो दिखता है ये दिल को जो महसूस होता है आकर्शन वो आकर्शन ही होता है लव इट फास साइट लेकिन धीरे धीरे जब आप उस शक्स से मिलते हैं उसके बारे में जानते हैं उसका व्यवार उसका तरीका जिस तरह से वो आपको आपके साथ पेश आता है दीरे दीरे आप उससे और जो ये आकर्शन होता है ये स्ट्रोंग होता जाता है मजबूत होता जाता है और आप उससे महबत करने लगते हैं दोस्तों तो ये आकर्शन ही परिवर्तित हो जाता है प्यार में और दुसरी बात दोस्तों ये आकाशन जो होता है इसमें उतना दर्द नहीं होता जितना की प्यार में होता है अगर आप किसी के प्रती आकरशित हैं तो आपको बुरा लगेगा अगर वो आप पर ध्यान न दे आपकी तरफ न देखे आपसे बात न करें आपको इग्नोर करें तो आपको हाँ दुख होगा दर्द होगा लेकिन आप उससे उभर आएंगे आप उसको भूल सकेंगे भूल जाएंगे जल्दी तो कि ये थोड़े टाइम के लिए होता है थोड़े प्यार की बात नहीं कर रही है वो जो होता है सच्चा प्यार वो आपकी रूँ को तरपाता है रूँ तक पहुँचता है एक टीस सी छोड़ता है दिल में वो होता है प्यार दोस्तों कि जब आपको दुख होता है अगर आप उसके चेहरे पर गम देखते हैं आपको खुशी मिलती है अगर आप उसके चेहरे पर मुस्कान ला सकते हैं वो होता है प्यार तो दोस्तों ख्याल रखिए अपना और समझे कि आकर्शन में और प्यार में और सच्छे प्यार में बहुत फर्ख है टेक क्यार दोस्तों बस यूहीं हसते रहिए मुस्कुराते रहिए